सुप्रबात वच्चों, आशागरती हूँ, आप सभी स्वस्थ होंगे, आज मैं आपको पाठ पढ़ा रही हूँ, तान और ताल, ये एक हास से एकांकी है, और इस पाठ में पात्र हैं, अकवर, बीरवल, दरवारी, दस बारे दर्शक हैं, छे गायक हैं, दो चार दरवान य जादी बजाने वाले हैं, इसमें पहला द्रश्य है, यानि रंगमंच की उपर ये नाटक चल रहा है, और ये इसके पात्र हैं, इसमें पहला द्रश्य है, अकवर का दरवार लगा हुआ है, संगीत की सभा जमीवी है, एक और कलाकार तक्त पर बैठे हैं दर्वारी और दर्शक गण नीचे हैं यानि कलाकार तो तक्त पर बैठे हुए हैं जो अपनी प्रस्तुती देंगे और जो दर्वारी और दर्शक गण हैं जो देखने वाले हैं उनका समू नीचे बैठा हुआ है बीर्वल और अकवर अपने अपने आसन पर बैटे हुए है बीर्वल जहाँपना बीर्वल बोलता है जहाँपना अकवर को इजाजत हो तो सभा की सुरुवात की जाए मसबूर उस्ताद अमीन अली खां सहाव तस्रीफ लाए है वे राग भोपाली पेश करेंगे तबले पर पंडित बोला सास्त्री है यानि बीर्वल जो है अकवर से इजाजत मांग रहे हैं कि वे सभा की सुरुवात की जाए और मशूर उस्ताद अमीन अली खांए वो यहाँ पर तस्रीफ लाए यानि यहाँ पर पधार चुके हैं वे राग भोपाली प्रस्तुत करेंगे और तबला कौन बजाएंगे पंडित बोला सास्त्री तो अकवर कहते हैं इजाजत है वो मंजूरी देते हैं वे संगीत का आनंद लेने के लिए आराम से बैठ जाते हैं वीरवल इसारा करते हैं शुरू कीजिए उस्ताद जी किसको उस्ताद जी को गाना सुरू होता है मुरली अधर धर स्याम सुन्दर दरवारी भी मगन है यानि दरवारी भी उस गाने को सुनने में डूप चुके हैं कोई तबले की ताल पर थाप देता है तो कोई सिरह लाता है कुछ का समूचा सरीर जूम रहा है तो कुछ मूँ बनाए आखें मूंदे मजा ले रहे हैं बीरवल भी मस्त हैं पर बीच बीच में पैनी नजर से बादसा को देखते हैं उन्हें प्रसन देख वे भी वहवा करोड़ते हैं गायन समाप्त होता है सब प्रसंसा करते हैं अकवर भी ताली बजाते हैं यानि गाना शुरू होता है तो सब अपनी अपनी ताल में मस्त हैं यानि कोई तबले की ताल पर थाप दे रहा है, कोई सिरे ला रहा है किसी का पुरा शरीरी जूम रहा है कोई मुझ बना करके आँखे मून करके मजा ले रहा है यानि सभी उस गाने को सुनने में इतने मदमस्त हो गए है वीरवल भी मस्त हो गया और बीच-बीच में जब वादसा को देखता है और प्रसन देख करके वावा कर उड़ते हैं जब गायन समाप्त हो जाता है तो सब प्रसनसा करते हैं अकवर भी जो वादसा अकवर है वो भी ताली बजाने लग जाते हैं अकवर कहते हैं वावा क्या खूब क्या तान निकाली है क्या आलाप दिया है दिल जूम उठा वीरवल इनको थैली भेंट कीजिए यानि इसने इतना अच्छा गाना गाया है इतनी अच्छी तान दी है कि सबका दिल जूम उठा सबको मतलब मोहित कर दिया इसने अपने गाने से तो वीरवल इनको थैली भेंट दीजिए मतलब इनको पुरुषकार दिया जाए बीरवल जो हुकम जहाँ पना थैली देते हैं यानि जो हुकम यानि आदेश जहाँ पना और वो थैली उनको पुरुस्कार सुरूप दे देते हैं तो बच्चो आज तक के लिए इतना ही काफी है